सब्सक्राइब करें Sn technical चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिल सके वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले।
हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है House board wiring किस तरह की जाती है। आज के वीडियो में हम प्रैक्टिकली भी समझने वाले हैं और हम इसे ड्राइंग बनाकर भी देखने वाले हैं किस तरह किसी भी बोर्ड की wiring को किया जाता है। हमारे पास यहाँ पे एक ट्वेल्व वे modular board है जिसमें हम house wiring को आज के वीडियो में समझने वाले हैं। उससे पहले हम यह समझ लेते हैं कौन कौन से कंपोनेंट्स हमें इसमें कनेक्ट करना होंगे। तो हमारे पास यहाँ पे एक fan regulator है जो कि fan को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाएगा। तो इसके लिए हमें एक Switch की रिक्वायरमेंट होगी एवं हमें एक 5 pin socket इसमें कनेक्ट करना है। इसे चलाने के लिए भी हमें एक Switch की रिक्वायरमेंट होगी एवं एक indicator switch हम यूज करने वाले हैं इसमें, ताकि हमें पता चलते रहा हमारा बोर्ड में पावर आ रहा है या नहीं। एवं हमारे पास 5 डिफरेंट डिफरेंट सॉकेट है जिसके हम अलग-अलग जो भी डिवाइसेस है उसे कंट्रोल करने वाले हैं। 5 पॉइंट्स है हमारे पास। तो इनका wiring किस तरह की जाएगी हम ड्राइंग में भी समझने वाले हैं एवं इसे प्रैक्टिकली कनेक्ट किस तरह किया जाएगा यह भी समझने वाले हैं। तो आज के वीडियो में हम जस्ट board wiring देख रहे हैं। आगे चलकर इन्वर्टर की wiring किस तरह की जाती है और डिफरेंट डिफरेंट wiring connection भी हम समझने वाले हैं। चलिए पहले हम बोर्ड में सभी जो डिवाइसेस है हमारे पास, fan regulator, switch, सॉकेट सभी को कनेक्ट कर लेते हैं, फिर इसकी wiring को हम ड्राइंग में समझते हैं। तो चलिए ये हमारा बोर्ड बनकर कंप्लीट हो गया है। अब इसकी wiring किस तरह की जाएगी पहले हम ड्राइंग में समझ लेते हैं, फिर इसे प्रैक्टिकली बनाकर भी देखने वाले हैं। चलिए पहले इसकी wiring को हम ड्राइंग में समझ लेते हैं। चलिए पहले हम ड्राइंग में समझ लेते हैं किस तरह हमें इसमें wiring करनी होगी। तो हमने जिस तरह इसमें जो कंपोनेंट कनेक्ट किए है उसी तरह यहाँ पर लगाया है। ये हमारे पास एक fan regulator है, उसके लिए एक Switch, 5 pin socket उसके लिए Switch एवं 5 अदर पॉइंट हमारे पास है जो कि 5 अदर पॉइंट है, और एक हमारे पास यहाँ पे एक indicator है। और यहाँ पे देखा जाए तो हमारे पास एक एमसीबी है जहाँ से हम फेज, न्यूट्रल और अर्थ कनेक्ट करने वाले हैं। तो इसकी wiring किस तरह की जाएगी चलिए हम ड्राइंग में पहले समझ लेते हैं। तो जैसा कि किसी भी डिवाइस को चलने के लिए 220 हमें सप्लाई देना होती है, तो जितने भी हमारे पास यहाँ पे कंपोनेंट होते हैं सभी में हम न्यूट्रल ऑलरेडी कनेक्ट करके रखते हैं। जो बोर्ड होता है बोर्ड से जस्ट हम फेज को कंट्रोल करते हैं। तो पहले किस तरह इसकी wiring बोर्ड में की जाएगी पहले हम बोर्ड में समझ लेते हैं, फिर बोर्ड से किस तरह कंपोनेंट कनेक्ट हो गए यह समझ लेंगे। चलिए बोर्ड में पहले हम 220 सप्लाई हमारी ले आते हैं। तो हमारे पास जैसे बोर्ड में फेज, न्यूट्रल और अर्थ है, तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें फेज को लाना होगा। तो फेज को आप indicator में भी ला सकते हैं और किसी भी Switch में भी कहीं पर भी ला सकते हैं बोर्ड में। तो जो फेज है हम एक Switch में पहले कनेक्ट कर लेते हैं, आप indicator में भी ला सकते हैं। तो हम सबसे पहले जो फेज हमारा आ रहा है उसे एक Switch में ले आते हैं, Switch में नीचे की तरफ ले आते हैं। जो हमारा न्यूट्रल आ रहा है उसे हम यहाँ पे 5 pin socket में कनेक्ट कर सकते हैं। और ध्यान रखें 5 pin socket में लाइन कहाँ देना है, न्यूट्रल कहाँ देना है, उस पर लिखा हुआ होता है, तो जहां पर लिखा है वहीं पर आप कनेक्ट करें।
तो 5 pin socket में हम यहाँ पर अभी न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं डायरेक्ट, और फेस को हमने अभी इस switch में कनेक्ट किया है। रही बात अर्थ की, तो अर्थ की जस्ट हमें इस 5 pin socket में ही देना होगा। तो 5 pin socket में हम इस अर्थ को कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए हमारे बोर्ड में अभी सप्लाई आ गई है। अब किस तरह बोर्ड में wiring की जाएगी यह समझ लेते हैं। तो चलिए पहले हम न्यूट्रल की wiring कंप्लीट कर लेते हैं। न्यूट्रल हमारा यहाँ पे इस switch में आ गया है, इस 5 pin socket में आ गया है। जस्ट अब हमें indicator में, indicator में हमें लाइन भी देना होती है और न्यूट्रल भी देना होता है, ताकि हमें इंडिकेट होता रहे हमारे बोर्ड में सप्लाई आ रही है। तो यहीं से हम क्या करेंगे, एक न्यूट्रल को लेंगे और इस न्यूट्रल को हम इस indicator में कनेक्ट कर देंगे। चलिए हमारे न्यूट्रल का काम यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। हमें इन सभी पॉइंट में भी देना होगा तो वो हम लास्ट में देंगे। चलिए अब हमें क्या करना है, switch में फेस की wiring किस तरह की जाएगी यह समझ लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमें हमारे पास जितने भी switch कनेक्ट है सभी में हम फेस को नीचे की तरफ कनेक्ट कर लेते हैं। और ध्यान रखें सभी में आप इंडिविजुअली वायर की लूपिंग करके इस तरह कनेक्ट करें। कई पर्सन क्या करते हैं, टाइम बचाने के लिए सभी में एक वायर छील के डायरेक्ट डाल देते हैं, उससे कई तरह के डिसएडवांटेजेस होते हैं। तो आप इस तरह बिल्कुल ना करें, सभी में अलग अलग आप लूपिंग कनेक्ट कर ले जितने भी आपके पास switch है सभी में छोटे छोटे वायर आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हो। थोड़ा टाइम लगेगा बट आपका काम एकदम सिस्टमेटिक होगा। आप सीधा वायर डालना बिल्कुल भी ना डालें इस तरह का वायर, इस क्योंकि यदि आपका कोई switch खराब होता है तो आप उस switch को बदलने के लिए सभी लूपिंग को निकालना होगी और कई डिसएडवांटेजेस होते हैं, इसलिए आप सीधा वायर कभी भी नहीं डालें, छोटे छोटे वायर कनेक्ट करें। तो चलिए सभी जगह हम पहले फेस की wiring कर लेते हैं। तो फेज हमें indicator में भी देना होगा तो indicator में कनेक्ट कर लेते हैं। Indicator से इस switch में, फिर इस switch में, और सभी switch में हमारा अभी जो फेज है आ चुका है। तो चलिए अभी हमारे सभी switch में फेज और न्यूट्रल आ चुके हैं। अब हम सबसे पहले 5 pin socket का connection समझते हैं। तो 5 pin socket को चलाने के लिए हमारे पास यह switch है। तो ये चलेगा कब, जब इसे लाइन और न्यूट्रल मिलेगा। तो न्यूट्रल हमने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है। जो लाइन होगी उसे हम इस switch के द्वारा देने वाले हैं। जैसे इस switch को ऑन करेंगे तो हमारा जो लाइन है वह आके इस switch को मिल जाएगा। That means हमारा जो 5 pin socket है वो इससे कंट्रोल होगा और हम इसे जैसे ही ऑन ऑफ करेंगे तो यह कंट्रोल होता रहेगा। चलिए अब हम fan regulator का connection समझ लेते हैं। Fan regulator में क्या करना होता है, इसमें हमें दो वायर निकले हुए होते हैं, जो कि fan regulator को हमें series में कनेक्ट करना होता है। तो हमारा fan regulator में ये इस switch से कनेक्ट करना है। तो इस switch से कनेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, रेगुलेटर के एक वायर को इस switch से कनेक्ट कर देंगे और जो रेगुलेटर का दूसरा वाला वायर होगा उसे हम ले जाकर fan में कनेक्ट करने वाले हैं। तो fan में अभी जस्ट हमने फेज दिया है, न्यूट्रल हम डायरेक्ट देंगे, किस तरह देंगे वो लास्ट में देखेंगे। तो हमने क्या किया है, ये जो इस switch से जैसे इसे ऑन करेंगे तो fan regulator के द्वारा हम इसे series में कनेक्ट करके fan regulator को सप्लाई चली जाएगी। अब हमारे पास जितने भी पॉइंट है, जो 5 पॉइंट है, सभी से इस switch को जैसे ऑन ऑफ ऑन करेंगे तो इस पॉइंट में सप्लाई आएगी। इस switch को जैसे ही हम ऑन करेंगे तो हमारा यह बल्ब ऑन होगा। अब रही बात ये तीन पॉइंट की, तो इस Switch को जैसे ही हम ऑन करेंगे हमारा यह पॉइंट कंट्रोल होगा। इस Switch को जैसे ही ऑन करेंगे हमारा यह पॉइंट कंट्रोल होगा और इस Switch से हमारा यह पॉइंट कंट्रोल होगा। तो हमारे सभी पॉइंट पर भी फेज पहुंच चुका है इस Switch से। इस Switch से हम सभी पॉइंट को कंट्रोल ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए अब हमें इसमें सभी पॉइंट में न्यूट्रल कनेक्ट करना होता है, क्योंकि हमारा डिवाइस, जो भी डिवाइस है वो 220 सप्लाई पे चलता है। तो न्यूट्रल हमारा जहां पर भी है, तो न्यूट्रल सबसे पहले हमें इस फैन में कनेक्ट करना होगा। That means इस फैन को 220 मिल चुका है। जैसे इस फेज को हम ऑन करेंगे तो हमारा फैन ऑन हो जाएगा और जो हमारा न्यूट्रल आ रहा है सभी पॉइंट में हमें न्यूट्रल को देना होता है। फेज यहाँ पे आ चुका है, न्यूट्रल हम सभी जगह डायरेक्ट कनेक्ट करने वाले हैं। सभी पॉइंट में हमारा न्यूट्रल मिल चुका है।
अब हम बोर्ड में wiring को स्टार्ट करते हैं। जिस तरह हमने ड्राइंग में दिखाया था उसी तरह बोर्ड में wiring को अभी कर लेते हैं। सबसे पहले हम फेस की wiring कर लेते हैं, उसके बाद न्यूट्रल और अर्थ को लास्ट में करने वाले हैं। सबसे पहले जितने भी Switch है और indicator है सभी जगह हम फेस की wiring को कर लेते हैं। यहाँ Switch में हमने कनेक्ट किया है, इस Switch से हम इस indicator में कनेक्ट कर देंगे और इस, इसी तरह जितने भी हमारे पास Switch है सभी में लूपिंग करते हुए सभी स्विचों में हम जो फेज है उसे कनेक्ट कर लेंगे। ध्यान रखें आप लूपिंग ही कीजिए, भले थोड़ा वायर लगे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगे, बट लूपिंग ही कीजिए। कई पर्सन्स क्या करते हैं कि वो छोटा वायर छीलकर सभी जगह एक साथ डाल देते हैं, तो काफ़ी गलत होता है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें, सभी जगह आप छोटी छोटी लूपिंग ही करें। तो चलिए हमारे फेस की wiring सभी स्विचों में हो गई है। अब न्यूट्रल हमें दो जगह कनेक्ट करना है, एक indicator में और एक 5 pin socket में। तो सबसे पहले हम indicator में, यहाँ पे indicator को आप देख सकते हैं 220 मिल चुका, फेस पहले मिल गया था, न्यूट्रल यहाँ से मिल गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 5 pin socket में दिया गया होता है न्यूट्रल कहाँ देना है, फेस कहाँ देना है। तो यहाँ हमें न्यूट्रल कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर हम अभी न्यूट्रल को कनेक्ट कर देते हैं। जहाँ पर न्यूट्रल देना हो वहीं पर दे। यहाँ पे आपको 5 pin socket में अर्थ को कनेक्ट करना होगा, तो हम यहाँ पे अर्थ को कनेक्ट कर लेते हैं। चलिए हमारा बोर्ड में सप्लाई अभी पूरी कनेक्ट हो चुकी है, फेज न्यूट्रल अर्थ सभी आ चुके हैं। अब सबसे पहले हम fan regulator का connection समझते हैं। तो fan regulator में क्या करना होता है, या आपके पास यदि वायर बड़ा हो तो आप डायरेक्ट इसे Switch में कनेक्ट कर लीजिए, यदि छोटा हो तो इसमें ज्वाइन करके Switch में जो ऊपर की तरफ है, क्योंकि ये Switch से ही कनेक्ट होगा regulator, regulator series में कनेक्ट होता है, तो यहाँ से हम इस Switch से इस regulator को series में कनेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले जो हमारा वायर है, इस वायर को हमें Switch के ऊपर की तरफ कनेक्ट करना होगा और दूसरा वाला सिरा जो है हमारा ये फैन में चला जाएगा, जिस तरह हमने ड्राइंग में दिखाया था। और इसी तरह जितने भी Switch है सभी के ऊपर वाले सिरे हमारे जो पॉइंट है वहां पे चले जाएगी। चलिए हम जो 5 pin socket है उसे किस तरह करना है यह देख लेते हैं। जो Switch है Switch के ऊपर वाले सिरे से हमें आप देख सकते हैं Switch के जो ऊपर वाला सिरा है इससे हम एक वायर कनेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही Switch ऑन होगा तो यहाँ से हमारा 5 pin socket इससे कंट्रोल होगा। तो यहाँ से हम 5 pin socket में सप्लाई को अभी कनेक्ट कर देते हैं। तो इस Switch से हमारा 5 pin socket कनेक्ट होगा। और इसी तरह जितने भी Switch है हमारे Switch के जो ऊपर वाला सिरा होगा उसे आप जिस भी डिवाइस को कंट्रोल करना चाहते हैं उस डिवाइस में फेज ले जाकर दे दीजिए। न्यूट्रल आपको डायरेक्ट कनेक्ट करना होगा, जिस तरह हमने ड्राइंग में देखा था उसी तरह।
तो आप इस तरह किसी भी बोर्ड की wiring को आसानी से कर सकते हैं। आज के वीडियो में हमने जस्ट सिंपल Switch बोर्ड की wiring देखी थी। आगे आने वाले वीडियो में की wiring बोर्ड में किस तरह की जाती है और डिफरेंट डिफरेंट wiring किस तरह की जाती है, सभी के ऊपर वीडियो बनाने वाले हैं। तो ये हमारा बोर्ड की wiring कंप्लीट हो गई है। आई होप आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं और इस टॉपिक से रिलेटेड आपको जो भी डाउट्स हो उसे कमेंट्स में जरूर पूछें, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका जवाब दे सके। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thanks friends.